हम लोग मई महीने करंट का रिवीजन कर रहे हैं, उसी क्रम में आगे बढ़ते हैं और करंट देखते हैं। 20 मई को विश्व मधुमक्खी दिवस मनाया गया। हालांकि ये 2017 से मनाया जा रहा है और हर वर्ष 20 मई को मनाया जाता है। और इसको जो मनाया जाता है वो एंटोन जांसा, एंटोन जांसा के जन्मदिवस के अवसर पर मनाया जाता है। दरअसल एंटोन जांसा के जन्मदिवस के अवसर पर इसलिए मनाया जाता है क्योंकि आधुनिक मधुमक्खी पालन के जन्मदाता हैं ये। जैसे आधुनिक मधुमक्खी पालन कैसे होती है कि पहले तो पेड़ों पर मधुमक्खियाँ छत्ता लगाती थी, लोग वहीं से मधु निकालते थे। लेकिन इन्होंने क्या किया, मधुमक्खी को डिब्बे में कैद कर दिया। अब अभी, अभी आप देखते हो मधुमक्खी का जो पालन होता है वो छोटे छोटे डिब्बों में होता है। डिब्बों में मधुमक्खियों को रखा जाता है, वहीं पर उनका छत्ता होता है, वहीं से मधु निकाली जाती है। इसका जो शुरुआत किया था इन्होंने ही किया था, तो इन्हीं की याद में ये मनाया जाता है। और इस बार की जो थीम थी वो है सेव द बीज। दो चीज़ इंपॉर्टेंट होते हैं, एक तो होते हैं थीम और दूसरा होता है दिन। कौन से तारीख को मनाया गया, तो 20 तारीख, 20 मई को मनाया जाता है। थीम क्या था? थीम तभी इंपॉर्टेंट होती है जब वो छोटी होती है। बड़ी थीम आप याद ना किया करें, बड़ी थीम किसी पेपर में नहीं पूछता। जब किसी डे की थीम बहुत छोटी होती है तो वो इंपॉर्टेंट होती है। तो सेव द बीज, ये इस बीज में जो मधुमक्खियाँ होती हैं उनकी रक्षा करें, ये इस बार की थीम थी और ये 20 मई को मनाया गया है। ये इंपॉर्टेंट है, थोड़ा ध्यान रखिएगा। अगला देखते हैं, मानव संसाधन विकास मंत्रालय ने नेशनल टेस्ट अभ्यास ऐप लॉन्च किया है। अब इससे क्या होगा, जैसे जो जेई के पेपर होते हैं, आईआईटी के जेई के जो पेपर होते हैं, जो नीट, एमबीबीएस, नीट आप नाम सुने होंगे, एमबीबीएस का पहले, पहले नाम एमबीबीएस था, अब उसी का नाम नीट कर दिया गया, और जेई, आईआईटी, तो इनके जो पेपर हो, होने थे या फिर जो कोचिंग चल रही थी, जो टेस्ट होते थे बच्चों के, बच्चे पहले टेस्ट दे के तैयार होते थे फिर पेपर देते थे, लेकिन कोविड नाइन्टीन के चलते सब रुक गया है। तो बच्चे घर से अपनी तैयारी कर रख-, करते रहें, उनकी तैयारी में बाधा ना उत्पन्न हो, इसके लिए मानव संसाधन मंत्रालय ने नेशनल अभ्यास टेस्ट ऐप लॉन्च किया। इसके तहत ये लोग फ्री में उस ऐप पर जाकर टेस्ट दे सकते हैं और अपना रिजल्ट तुरंत प्राप्त कर सकते हैं। इससे क्या होगा, इन्हें पता चल जाएगा कि इनकी तैयारी कितनी हुई है और ये अभी कितने पीछे हैं, अपने आप को सुधार सकते हैं। एक चीज़ दिमाग में रखिएगा, जब कभी मानव संसाधन विकास मंत्रालय की बात हो तो समझ लो वो शिक्षा से जुड़ी हुई चीज़ें उससे संबंधित है। कभी पूछा नहीं जाता ना शिक्षा मंत्री कौन है, तो शिक्षा मंत्री अलग से नहीं होते हैं, शिक्षा मंत्री अलग से नहीं होते हैं, वो जो मानव संसाधन विकास मंत्री होता है वही शिक्षा मंत्री होता है। हमने ये बताया कि जो मानव संसाधन विकास मंत्री होता है वही शिक्षा मंत्री होता है, तो शिक्षा मंत्री कोई अलग से नहीं होता है, जो मानव संसाधन विकास होता है, ये दिमाग में आप रखिएगा। और इस समय जो मानव संसाधन विकास मंत्री हैं वो हैं रमेश पोखरियाल निशंक। वो तो इस, अगर पूछा जाए इस समय शिक्षा मंत्री कौन है तो यही हैं। और इनके पहले कौन थे तो आप सुने होंगे प्रकाश जावड़ेकर थे। हालांकि मंत्रियों का पद तो बदलता रहता है, फेरबदल होता रहता है, तो ये इंपॉर्टेंट है, थोड़ा दिमाग में रखिएगा। आगे चलते हैं। हाँ, ये इंपॉर्टेंट है।
रेलवे ने पूरा किया बारह हज़ार H P Indian locomotive railway commercial. Commercial मतलब वाणिज्यिक, जो आप सुने होंगे रेल दो होता है, एक आदमियों को ले जाता है, ले आना, एक मॉल ले, माल को ले जाता है इधर से उधर। तो ये कमर्शियल है और भारत का सबसे भारी इंजन है पहले, और दूसरा सबसे शक्तिशाली इंजन है। इसको बिहार के मधेपुरा फैक्ट्री में बनाया गया है और फ्रांस के सहयोग से। क्वेश्चन आए कि किस देश ने सहयोग दिया है, तो फ्रांस ने दिया है। फ्रांस की एल्टाम कंपनी ने सहयोग दिया है। तो फ्रांस के सहयोग से बिहार के मधेपुरा में बनाया गया है, लेकिन इसकी डिज़ाइन बेंगलुरु में तैयार की गई थी। दूसरी बात, जो भारतीय रेलवे का मुख्यालय है वो नई दिल्ली में है। और आप जानते हो कि लॉर्ड डलहौजी के समय में अठारह सौ तिरपन में पहली बार हमारे देश में रेल चलाई गई थी। तो 16 अप्रैल अठारह सौ तिरपन में भारत में पहली बार रेल चली थी, इसलिए हर साल 16 अप्रैल को रेल दिवस मनाया जाता है। और 16 अप्रैल अठारह सौ तिरपन में हमारे देश में रेल पहली बार चलाई गई थी। ये इंपॉर्टेंट है। अगला देखते हैं, ये थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है, नाम जानते ही रहेगा। स्टील इंडी, इंडियन स्टील एसोसिएशन के जो नए अध्यक्ष बनाए गए हैं दिलीप ओमन बनाए गए हैं। बस, और यहाँ कोई इंपॉर्टेंट नहीं है। अगला देखते हैं, दक्षिण मध्य रेलवे। दक्षिण मध्य रेलवे ने कोविड नाइन्टीन के मरीजों के लिए रेल, रेल बोर्ड रोबोट बनाया है। अब इसको समझिएगा, जो डॉक्टर मरीजों की देखभाल करते थे तो वो खुद ही संक्रमित हो जाते थे, तो ये एक नया रोबोट बनाया गया। अब ये क्या करेगा, जैसे डॉक्टर ने मरीजों को देखभाल कर लिया तो उनको जो दवा पहुंचाना ये रोबोट पहुंचाएगा, उनको जो भोजन पहुंचाना ये रोबोट पहुंचाएगा। इससे क्या होगा, डॉक्टर बार-बार मरीजों के टच में नहीं आएंगे तो उनके संक्रमण होने के खतरा कम हो जाएगा और इस तरह से संक्रमण रुक जाएगा तो केवल मरीजों का इलाज भी हो जाएगा। तो बड़ा अच्छा पहल है। यहाँ आगे देखें तो जो दक्षिण मध्य रेलवे का मुख्यालय है वो सिकंदराबाद में है और गजन माल्या इसमें उसके महाप्रबंधक निदेशक हैं। भारत में क्या विश्व में मानसिक रोगियों, विश्व में मानसिक रोगियों के, भारत में क्या विश्व में मानसिक रोगियों की संख्या दिनों दिन बढ़ती जा रही है। उसके कई केस आप देखें, कुछ लोग आत्महत्या कर लेते हैं। तो इन सबको रोकने के लिए जम्मू कश्मीर सरकार ने बीट स्ट्रेस पहल सुकून कोविड नाइन्टीन बीट स्ट्रेस पहल योजना जम्मू कश्मीर सरकार ने शुरू की है। काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा आप, किस राज्य सरकार ने शुरू किया है तो जम्मू कश्मीर सरकार ने शुरू किया। अगला करंट देखते हैं, गोविंद राजूलू चिंटाला नाबार्ड के नए अध्यक्ष बनाए गए हैं। आपको पता है कि नाबार्ड एक ऐसी संस्था है जो कृषि क्षेत्र में ऋण देती है। तो इसके जो पहले अध्यक्ष थे वो हर्ष कुमार भानवाला थे, उनकी जगह पर गोविंद राजोजू चिंटाला को बनाया गया है। ये इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। केंद्र सरकार ने कोणार्क के सूर्य मंदिर को 100 परसेंट सोलर से चलाने के लिए सौ हंड्रेड परसेंट सौरीकरण योजना शुरू की है। दरअसल बात यह है कि सूर्य मंदिर है, सूर्य के नाम से मशहूर है, तो केंद्र सरकार ने ये सोचा है कि जो सूर्य के नाम से मशहूर है तो वहाँ पर जो बिजली की ऊर्जा की जो आपूर्ति हो सूर्य के द्वारा हो, इसलिए वहाँ पर हंड्रेड परसेंट सोलर प्लेटें लगाए जाने की योजना बनाई जा रही है। इसके तहत सरकार ने पच्चीस करोड़ रुपए देने का लक्ष्य रखा है और यहाँ पर दस मेगावाट बिजली बनाई जाएगी। आगे चलते हैं। मध्य प्रदेश सरकार ने दीदी वाहन सेवा योजना शुरू की है। इसके तहत मध्य दरअसल मध्य प्रदेश में बहुत सारी जनजातियाँ हैं। आप ये जानते हो मध्य प्रदेश में भारत में सबसे ज़्यादा जंगल मध्य प्रदेश में, तो जहाँ जंगल सबसे ज़्यादा होंगे वहाँ पर जनजातियाँ भी सबसे ज़्यादा होंगी। तो इन जनजातियों की देख रेख के लिए फ्री वाहन सेवा, पूरी तरह से फ्री वाहन सेवा शुरू किया है मध्य प्रदेश सरकार ने। और जिस जिस योजना के तहत ये शुरू किया है उस योजना का नाम है दीदी वाहन सेवा योजना। अगला करंट ये भी इम्पोर्टेंट है। बाईस मई को अंतर्राष्ट्रीय जैव विविधता दिवस मनाया गया। जैव विविधता किसी निश्चित क्षेत्र में जीवों की जो विविधता होती है, जैसे मान लो ये छोटा सा क्षेत्र है, यहाँ पर बहुत प्रकार के जीव हैं, कुत्ता, बिल्ली, मनुष्य, बहुत प्रकार के पेड़ पौधे, तो मतलब इस छोटे से क्षेत्र में बहुत सारे जीव हैं, तो मतलब जीवों की विविधता है। तो जहाँ पर जीवों की विविधता बहुत ज़्यादा होती है, उस जीव जीव विविधता को बनाए रखने के लिए, लोगों को उसके प्रति जागरूक करने के लिए जैव विविधता दिवस मनाया जाता है। भारत में अगर पूछा जाए सबसे ज़्यादा जैव विविधता कहाँ है, तो आप देखिएगा ये जो पड़ता है ये दक्षिणी घाट पर्वत श्रेणी और ये उत्तरी घाट पर्वत श्रेणी, पूर्वी घाट। तो ये जो पश्च सॉरी पश्चिमी घाट है, ये ये पश्चिमी घाट पर्वत श्रेणी है और ये पूर्वी घाट पर्वत श्रेणी है। तो पश्चिमी घाट, ये वाली पश्चिमी घाट पर्वत श्रेणी में भारत में सबसे ज़्यादा जैव विविधता पाई जाती है। और उसमें भी यहाँ जो केरल में है, केरल में सबसे ज़्यादा, अगर पूछा जाए भारत में किस राज्य में सबसे ज़्यादा जैव विविधता है, तो केरल में। केरल में एक स्थान है साइलेंट वैली, जिसे शांत घाटी कहते हैं, वहाँ सबसे ज़्यादा जैव विविधता है। अगर पूछा जाए कि किस पर्वत श्रेणी में है, तो सबसे ज़्यादा पश्चिमी घाट पर्वत श्रेणी में जैव विविधता है। उसके बाद हिमालयी क्षेत्र में है, उसके बाद अंडमान निकोबार में है। ये इंपॉर्टेंट है। और इस बार की जो थीम थी आवर सॉल्यूशन इन नेचर, इस बार की ये थीम थी आवर सॉल्यूशन इन नेचर, जैव विविधता की थीम। हर साल तेईस मई को कछुआ दिवस मनाया जाता है। हर साल तेईस मई को विश्व कछुआ दिवस मनाया जाता है और प्रकृति में कछुओं के संरक्षण के लिए इसे मनाया जाता है और इसे सन 2000 से मनाया जा रहा है। अब क्वेश्चन है कि भारत में सबसे ज़्यादा कछुआ कहाँ आते हैं, तो ये आप इसको इम्पोर्टेंट है, इसको दिमाग में रखिएगा कि भारत में सबसे ज़्यादा कछुए आते हैं उड़ीसा के तट पर। उड़ीसा के तट पर बड़ी मात्रा में कछुए आते हैं और यहाँ अंडे देते हैं, यहाँ से फिर चले जाते हैं। और यहाँ पर जो जो कछुए आते हैं उनमें जो प्रजाति सबसे ज़्यादा आती है ओलिव रिडले कछुए। ओलिव रिडले कछुए बड़ी मात्रा में उड़ीसा के तट पर आते हैं। ये इंपॉर्टेंट है। और ये इंपॉर्टेंट है कि तेईस मई को कछुआ दिवस, बाईस मई को जैव विविधता दिवस, आप इसको याद रखिएगा।
आगे कोविड नाइन्टीन के चलते हुए लॉकडाउन के मद्देनज़र मध्य प्रदेश सरकार ने वापस आए सभी लोगों के लिए के रोजगार के लिए सबको मिलेगा रोजगार योजना शुरू की है। ये आप इम्पोर्टेंट है, इसको याद रखिएगा। एक चीज़ और इम्पोर्टेंट है, मध्य प्रदेश सरकार ने ही कोविड नाइन्टीन के इलाज के चलते लोगों के बुखार के जांच के लिए बुखार क्लिनिक सेवा भी शुरू की है। अगला करंट देखते हैं। सेरेना सेरेना विलियम्स को पीछे छोड़कर जापान की नाओमी ओसाका सबसे अधिक वेतन पाने वाली महिला खिलाड़ी बन गई हैं। ये इंपॉर्टेंट है, आप याद रखिएगा। और ऑस्ट्रेलिया में हाल ही में दुनिया के सबसे तेज़ इंटरनेट स्पीड तय की, दर्ज की गई है। मतलब कि सबसे दुनिया में सबसे ज़्यादा तेज़ इंटरनेट जो चला वो ऑस्ट्रेलिया में चला। वहाँ जो स्पीड थी वो चौवालीस दशमलव दो टेराबाइट प्रति सेकंड थी। इसका मतलब समझते हो आप, लगभग एक हज़ार अच्छी फिल्मों को आप एक सेकंड में डाउनलोड कर सकते हो। इतना ज़बरदस्त वहाँ पर रिकॉर्ड किया गया है। हालाँकि यूरोपीय देश जो हैं संपूर्ण रूप से देखा जाए तो इंटरनेट के मामले में अच्छे हैं, लेकिन अभी जो दर्ज किया गया है वो इसकी बात किया जा रहा है। ऑस्ट्रेलिया के बारे में अगर आप जानना चाहें तो ऑस्ट्रेलिया की राजधानी कैनबरा है और ऑस्ट्रेलिया की मुद्रा ऑस्ट्रेलियन डॉलर है। और ऑस्ट्रेलिया के इस समय जो प्रधानमंत्री हैं स्कॉट मॉरिसन्स हैं, आप जानते होंगे, नाम सुने होंगे, कई बार समाचारों में रहा कोविड नाइन्टीन के दौरान। अगला करंट देखते हैं, ये भी इम्पोर्टेंट है। क्वेश्चन ये आता है कि खीर भवानी मेला कहाँ, एक क्वेश्चन आता है कि खीर भवानी मेला कहाँ आयोजित किया जाता है, तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। पहली बात तो जम्मू कश्मीर में आयोजित किया जाता है। इसको इस बार जम्मू कश्मीर सरकार ने रद्द कर दिया क्योंकि कोविड नाइन्टीन के चलते मेले में आप जानते हो कि भीड़ बहुत ज़्यादा हो गई और कोरोना वायरस को लेकर काफ़ी सजग थे लोग, अतः इस मेले को रद्द कर दिया गया है। तो ये चर्चा में था खीर भवानी मेला कहाँ आयोजित किया जाता है, तो इंपॉर्टेंट आप याद रखिएगा। गिरीश चंद्र मुर्मू वर्तमान में राज्यपाल हैं और इस समय इस मेले को वहाँ पर रद्द कर दिया। अगला करंट देखते हैं। केंद्र सरकार ने एल I C के सहयोग से, लाइफ इंश्योरेंस कॉरपोरेशन एल I C के सहयोग से प्रधानमंत्री वय वंदना योजना शुरू की है। इस योजना के तहत वरिष्ठ नागरिकों को स्वास्थ्य सुविधा प्रदान की जाएगी। और इसकी एल I C की बात करें तो एल I C की स्थापना उन्नीस सौ छप्पन में हुई थी। इसका मुख्यालय मुंबई में है और वर्तमान में एम आर कुमार इसके अध्यक्ष बनाए गए हैं। अगला करंट देखते हैं, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। जब छत्तीसगढ़ अस्तित्व में आया, मध्य प्रदेश से कटकर जब छत्तीसगढ़ अस्तित्व में आया था तो छत्तीसगढ़ के जो प्रथम सीएम बनाए गए थे अजीत जोगी, उनका हाल ही में निधन हो गया है, तो ये इम्पोर्टेंट है। वर्तमान में जो मुख्यमंत्री हैं भूपेश बघेल हैं, अनुसुईया उइके यहाँ के वर्तमान में राज्यपाल हैं, तो ये इम्पोर्टेंट है, आप याद रखिएगा क्योंकि पहले प्रधान मुख्यमंत्री थे वहाँ के छत्तीसगढ़। अगला करंट देखते हैं। मध्य प्रदेश सरकार ने प्रवासी मजदूरियों प्रवासी मजदूरों की सहायता के लिए रोजगार सेतु योजना लॉन्च की है। इसके तहत जो मजदूर अपने देश अपने राज्यों में वापस लौट के आए हैं तो उनके लिए रोजगार की व्यवस्था की जाएगी, तो इसके लिए रोजगार सेतु योजना शुरू की गई है। अगला देखते हैं।
एक करंट और देख लेते हैं। उनतीस मई को हर साल एवरेस्ट दिवस मनाया जाता है। ये इसलिए मनाया जाता है क्योंकि उनतीस मई को नेपाल के तेंजिंग नोर्गे और न्यूजीलैंड के एडमंड हिलेरी, आप सुने होंगे पहली बार कोई पर माउंट एवरेस्ट पे चढ़ा था तो तेंजिंग नोर्गे और न्यूजीलैंड वो नेपाल के थे और एडमंड हिलेरी वो न्यूजीलैंड के थे, दो लोग चढ़े थे। इन्हीं की याद में उनतीस मई को एवरेस्ट दिवस मनाया जाता है। और इसी के साथ ये मई महीने का करंट जो है, जो महत्वपूर्ण था, वैसे बहुत सारे करंट थे, जो महत्वपूर्ण था वो हमने कंप्लीट करवा दिया है। इसके बाद जून का देखेंगे, बाकी कुछ आप भी किताबें लेकर पढ़ते रहिएगा और पढ़ाई बंद मत करिएगा, बहुत ज़रूरी है। और जितना हो सके रिवीजन करिए, तैयारी जितना हो सके प्रैक्टिस सेट लेके करिए ताकि तैयार रहें पेपर, क्योंकि जैसे ही लॉकडाउन खुलेगा जितने भी पेपर रुके बड़ी तेज़ी से करवाए जाएंगे, इसलिए आपको तैयार रहना पड़ेगा पहले से ही।